हकीम अहमद नईम राशिद ने लिखा है, ਤਿੰਨ ਸੌ ਲਾਸ਼ਾਂ ਵਿਹੜੇ ਪਈਆਂ, ਦੇਖੋ ਡੰਕੀ ਲਾਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਝੂਠਾ ਸੋਗ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਦੋ ਘੜੀਆਂ ਕੁਰਲਾਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਡੱਕਣਾ ਏਜੰਟਾਂ ਨੂੰ, ਐਵੇਂ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਮਾਪੇ ਵੀਰੇ ਭੈਣਾਂ ਛੱਡ ਕੇ ਲੈਣ ਗਿਆ ਯੂਨਾਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਮਰ ਜਾਣੇ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪੁੱਛੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮਰ ਜਾਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਜਿਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਮੰਨੀ ਜਾਵੇ ਐਸੀ ਪਾਰਲੀਮਾਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਤਿੰਨ ਸੌ ਲਾਸ਼ਾਂ ਵਿਹੜੇ ਪਈਆਂ, ਵੇਖੋ ਡੰਕੀ ਲਾਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਯਾਰ ਹਕੀਮਾ ਕੋਈ ਤੇ ਸੋਚੇ ਰੋਂਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ। नाज़रीन, मैं हूं Yasir Rashid और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, हर गुजरते दिन के बाद एक और दर्दनाक इंकशाफ मंजर-ए-आम पे आता है। रोंगटे खड़े हो जाते हैं, रूह कपकपाने लगती है, ज़बान दास्तान बताते लड़खड़ाने लगती है कि किस माँ का कर्ब बयान करूं, किस बाप की खोखली निगाहों में छुपी हुई दास्तान का तज़किरा करूं, किस बहन की फरियाद पहुंचा सकूं और कितने बच्चों की लावारसी की कहानी सुनाऊं। ये मसनद इक़्तिदार पे बैठे हुए जो आज से चंद दिन पहले ये कहते हुए इतराते थे कि हमारे दौरे हुकूमत में लाखों लोग आला तालीम के लिए बाहर चले गए, वो अब क्यों नहीं बोलते कि ये जो बाहर गए ये किसके लिए गए, इन पर ज़िंदगी तंग क्यों हुई? तमाम अफराद बजरिया हवाई जहाज़ तो नहीं गए, वो कैसे चले गए? जब हर रोज़ एक नई कहानी सुनता हूं तो सोचता हूं कमसिन बच्चे भी इंसानी स्मगलर से महफूज न रहे। गुजरात का चौदह साल अबूज़र भी छोटी सी उम्र में घर बेचकर और कर्ज लेकर सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए यूरोप के सफ़र पर निकला, मगर यूनान कश्ती हादसे में उसके साथ उसके ख्वाब भी समुंदर बुर्द हो गए। अबूज़र के वालिद ने अपनी दुख भरी दास्तां सुनाते हुए बताया कि घर बेचकर और कर्ज उठाकर बेटे की ज़िद पूरी की। बेटा घर वालों की किस्मत बदलना चाहता था और छोटे माजूर भाई का इलाज करवाना चाहता था। अपना बेटा है, ना ही कर्ज उतारने का कोई सहारा है। एक और बदकिस्मत भाई जिसको मालूम है कि उसका भाई उसी कश्ती पर सवार था, लेकिन अब तक उसकी शनाख्त ना तो मरने वालों में हुई है और ना ही उन बारह पाकिस्तानी शहरियों में वो शामिल है जो जिंदा बच गए थे। कश्ती को डूबे अब कई दिन बीत चुके हैं, लेकिन फिर भी उसे उम्मीद है कि शायद शायद कोई मोजज़ा हो गया और उसका भाई यासिर अब भी जिंदा हो। हालांकि उसे यह भी मालूम है कि उनके गांव बंडली से जो दो लड़के जिंदा बच जाने वालों में शामिल थे, वो ये बता चुके हैं कि जब कश्ती उल्टी तो उनके गांव के बाकी छब्बीस लड़के भी उन्हीं के साथ उसी कश्ती पे सवार थे। उसके बाद वो कहाँ गए, गांव के उन दो जिंदा बच जाने वाले लड़कों को नहीं मालूम। वो तो खुद समुंदर में कूद गए थे जहां से यूनानी कोस्ट गार्ड्स ने उनकी जानें बचाई थी। लेकिन उसने अपने सबसे छोटे भाई की लाश अभी तक नहीं देखी और अब तक उसे वो बुरी खबर भी नहीं मिली जो शायद वो जानते हुए भी सुनना नहीं चाहता, लेकिन उसके लिए उस खबर का इंतज़ार भी कठिन है। पता तो चले कि वो जिंदा है या नहीं, अगर नहीं तो उसकी लाश ही हमें मिल जाए ताकि हम उसकी तदफीन कर सकें। वो कहता है कि इससे ज़्यादा ये इंतज़ार यासिर की अहलिया के लिए जानलेवा है, जिसने अपनी एक साला बेटी को गोद में उठा रखा है। उनका बड़ा बेटा तीन साल का है जो घर के आंगन में दूसरे बच्चों के साथ खेल रहा है और उसको ये भी नहीं मालूम कि घर के बाहर लगे शामियाने के नीचे लोग क्यों आके बैठ रहे हैं और उसके बाप का तज़किरा क्यों कर रहे हैं। बंडली आज़ाद कश्मीर के ज़िला कोटली में पाकिस्तान और इंडिया की सरहद यानी लाइन ऑफ कंट्रोल के बिल्कुल साथ है। पहाड़ों के दामन में छोटे भरे घरों पर मुश्तमिल बंडली के अलावा चंद और देहात भी हैं। यहाँ से सरहद के उस पार इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलाके में बने घरों को भी देखा जा सकता है। बंडली और उसके इर्द गिर्द बने घरों में कुछ बहुत बड़े हैं और जदीद तर्ज़ तामीर की झलक दिखाते हैं। उनको देख के लगता है कि उनके मकीन बड़े रईस होंगे, लेकिन कुछ घर ऐसे भी हैं जो दो या तीन कमरों पर मुश्तमिल हैं और उनमें दो दो और तीन तीन ख़ानदान आबाद हैं। उनकी हालत से महसूस होता है कि उनमें रहने वाले लोग ज़्यादा खुशहाल नहीं हैं। एक ऐसा ही घर जो चार भाई और दो बहनों पर मुश्तमिल था, यासिर उसमें सबसे छोटा भाई था। उसके पास सिर्फ पाँच कनाल ज़रूई ज़मीन है जिससे गुजर बसर होना नामुमकिन है। चारों भाइयों को मेहनत मजदूरी करना पड़ती थी तो घर चलता था। क्या करते, भूख से मर रहे थे। मजदूरी कभी मिलती थी और कभी नहीं मिलती थी, और जो मिलती थी उससे गुजर बसर नहीं होता था और महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि घर का खर्च बर्दाश्त करना भी मुश्किल हो चुका था। और उनके सामने ऐसी मिसालें मौजूद थीं जहां उन्हीं के गांव मंडली के बहुत ज़्यादा लोग बैरून मुल्क गए और फिर उनके हालात तब्दील हो गए। उन्हें भी यही रास्ता नज़र आया, लेकिन ये रास्ता बहुत ख़तरनाक था। इसमें इंसानी स्मगलरों की मदद से गैर कानूनी तौर पर उन्हें यूरोप में दाखिल होने की कोशिश करना थी। इसमें हवाई सफ़र के बाद उन्हें अफ्रीकी मुल्क लीबिया जाना था, जहां से उन्हें अफ्रीका, एशिया और यूरोप के दरमियान वाक़ बहर रोम के पानियों पर एक बहुत ही छोटी सी कश्ती में सफ़र करना था, जो आमतौर पर गुंजाइश से कहीं ज़्यादा भरी होती है। बहुत से ऐसे वाक़यात मौजूद थे जिनमें बहर रोम को अबूर करके यूरोप पहुंचने की कोशिश में ऐसी कश्तियाँ उलट चुकी थीं और सैकड़ों लोग हलाक हो चुके। लेकिन जब एक माह दस दिन पहले यासिर ने इंसानी स्मगलरों की मदद से यह सफ़र अपनाने के लिए घर छोड़ा तो वो अकेला नहीं था। उसका हौसला बढ़ाने के लिए उसके गांव के दर्जनों नौजवान इस पुरखतर सफ़र के लिए या तो चंद रोज़ पहले ही जा चुके थे या उसके साथ जा रहे थे, और कुछ उसके बाद के दिनों में उसके पीछे आने वाले थे। बहर रोम में यूनान के पानियों में डूबने वाली कश्ती में बंडली गांव के लगभग बीस से जायद मर्द सवार होने की इत्तलात हैं।
गांव के उन्हीं अफराद में छब्बीस साल एक साजिद भी था। उसने इंटरमीडिएट तक तालीम हासिल की थी, लेकिन उसके बाद से वालिद के साथ हाथ बटाने के लिए करीब ही वाक़ खुई रटा शहर में अपनी दुकान पे काम करता था। उसकी छोटी बहन बीए की तालिबा है, जिसे अब तक यकीन नहीं आ रहा कि उसका भाई शायद अब कभी वापस ना आ सके। वो बात करने के लिए तमाम तर हिम्मत जमा करने के बावजूद भी बात करने लगी तो फूट फूट के रोने लगी। उसने एक इंटरव्यू में कहा कि मेरे वालिद ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, हम दो बहनें पढ़ रही हैं, वो हमारा भाई हमारे घर का सहारा था, अब हम क्या करेंगे। उसको बेबसी के साथ शदीद गुस्सा भी है और गुस्से का रुख उन इंसानी स्मगलर्स की तरफ है जो उसके भाई को वरगला के ले गए। वो कहती है कि ये सारा किया धरा एजेंट्स का है, उन्होंने मेरे भाई को सब्ज़ बाग दिखाए, वो अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए यूरोप की तरफ जाना चाहता था और अपनी जान की बाजी हार गया। ये इंसानी स्मगलर्स कहाँ से और कैसे मिलते हैं? एक बदकिस्मत बाप ये बताता है कि ये स्मगलर ज़्यादातर उन्हीं के इलाके में होते हैं जिन्हें सब जानते होते हैं। वो नौजवान लड़कों को रास्ता दिखाते हैं कि बग़ैर वीज़े के भी यूरोप जाना मुमकिन है और वहाँ जाकर उनकी ज़िंदगी तब्दील हो जाएगी। वो बदकिस्मत बाप बताता है कि मैंने अपने बेटे को बहुत समझाया कि ये बहुत ख़तरनाक रास्ता है, लेकिन वो बज़िद था। तो मुझे ये भी डर था कि अगर मैंने उसको ज़्यादा रोका या पैसे ना दिए तो वह शायद घर से भाग कर यह कदम उठा लेगा। बंडली के रिहायशी यासिर का मामला इनसे कुछ मुख्तलिफ था। उसने ख़ानदान की मुशावरत के बाद फ़ैसला किया था। फिर उन्होंने किसी इंसानी स्मगलर एजेंट से राबिता किया था जो रावलपिंडी में था, और मोहम्मद यासिर के अलावा उस एजेंट से उनके घर के किसी फ़र्द की कभी मुलाकात ना हुई थी। उसके साथ बस फ़ोन पर ही राबिता था और उसके भाई का कहना है कि मैंने उसे कभी नहीं देखा, सिर्फ मेरे भाई को ही इल्म था कि वो उससे कैसे मिला। एक बाप ये बताता है कि एजेंट्स मुख्तलिफ ग्रुप्स में काम करते हैं। यहाँ के एजेंट्स का काम सिर्फ यहाँ से लोगों को तैयार करना, पैसे लेना और उन्हें अगली मंजिल की तरफ रवाना कर देना होता है। आगे दूसरे एजेंट होते हैं और फिर लीबिया में पहुंचकर बड़े एजेंट्स होते हैं। लोग बताते हैं कि उनके भाई ने लगभग एक माह कबल ख़ानदान वालों से आखिरी मुलाकात की और बंडली से इस्लामाबाद रवाना हुआ। इस्लामाबाद से एजेंट ने उसे टिकट दे के जहाज़ पर बिठाया। उसी टिकट पर उन्हें इस्लामाबाद से लीबिया तक का सफ़र करना था और रास्ते में जहाज़ को पहले दुबई और फिर मिस्र में रुकना था। एक और लापता शख्स के रिश्तेदार ने बताया कि लीबिया जाने के लिए एजेंट्स ने उन्हें कुछ परमिट दिया जो जाली होता है और उस पर लीबिया में दाखिला गैर कानूनी होता है, लेकिन लीबिया में हुकूमत वगैरह तो है ही नहीं, इसलिए वहाँ जाना आसान होता है। इसलिए सारे एजेंट्स लीबिया ही का इंतखाब करते हैं। लीबिया पहुँचने के बाद फ़ोन पे इत्तला दी जाती है तो फिर एजेंट के साथ मुआहिदे के मुताबिक उन्हें बाईस लाख रुपए की रकम यहाँ पे भिजवा दी जाती। ये पैसे उन्होंने मुख्तलिफ लोगों ने रिश्तेदारों और दोस्तों से उधार ले रखे थे। लोगों का ये ख्याल था कि जब उसका भाई, उसका बेटा, उसका बाप यूरोप पहुंच कर कमाना शुरू कर देगा तो वह तमाम लोगों की रकम वापस कर देंगे, लेकिन अब वो ये कैसे रकम लौटाएंगे उन्हें मालूम नहीं है। बहीरा रोम में हुआ क्या?
अमूमन इस किस्म के सफ़र पर तीन दिन लगते हैं, जिनमें लोग लीबिया से यूरोप पहुंच जाते हैं। जिस कश्ती पे ये लोग सवार हुए थे उसको लीबिया से निकले तीन दिन से ज़्यादा गुजर चुके थे। उनका अपनों से कोई राबिता नहीं था। रिश्तेदारों ने पाकिस्तान में मौजूद एजेंट्स को फ़ोन किया और मालूम करने की कोशिश की कि उनके बेटे भाई कहाँ हैं। वो पहले तो टाल मटोल करते कि आज फ़लाँ जगह हैं, कल फ़लाँ जगह हैं, कल यूरोप के पानियों में दाखिल हो जाएंगे, लेकिन फिर एक दिन उन्होंने भी अपने फ़ोन बंद कर दिए। उसके बाद यूनान से किसी के अजीज़ ने उनको खबर दी कि तारकीन वतन की लीबिया से यूरोप जाने वाली कश्ती को हादसा पेश आया है और वो डूब गई है। उसके बाद ख़बरें आना शुरू हुई। सिर्फ अस्सी के लगभग अफराद की जान बचाई जा सकी थी, जिनमें सिर्फ बारह पाकिस्तानी शामिल हैं। उनमें से दो का ताल्लुक मंडली से था, लेकिन वो नहीं है जिनकी कहानी मैं ऊपर सुना चुका हूँ। बहुत से लोग, ख़ानदानों को एक मुबहम सी उम्मीद है कि शायद उनके प्यारे उस कश्ती में सवार ही ना हुए हों। लेकिन बंडली के दो ज़िंदा बच जाने वालों ने अपने पैगामात में बताया है कि वो उनके साथ ही कश्ती में सवार थे और उनके मुताबिक बंडली से ताल्लुक़ रखने वाले अट्ठाईस अफराद उस कश्ती में सवार थे। कुछ ने अब भी मुकम्मल तौर पे उम्मीद नहीं छोड़ी। वो कहते हैं कि इंतज़ार की अजियत बर्दाश्त करना अब उनके लिए मुश्किल होता जा रहा है। अगर हमारा भाई ज़िंदा नहीं तो कम अज़ कम हमें उसकी लाश मिल जाए ताकि हम उसकी तदफीन कर पाएँ। वो कहते हैं कि तमाम तर हकाइक इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि उनके भाई के ज़िंदा बच जाने की उम्मीद कम है, लेकिन वो जब तक ख़ुद अपनी आंखों से नहीं देख लेते वो उम्मीद पर कायम ही रहेंगे। बहुत से हुक्काम ये बताते हैं कि जो पाकिस्तानी अब तक लापता हैं उन्हें वापस लाने में वक्त लगेगा। कमिश्नर मीरपुर है चौधरी शौकत अली, उन्होंने बताया कि मीरपुर डिवीजन से लगभग तेईस ऐसे अफराद हैं जिनके बारे में मुसद्दका इत्तलात हैं कि वो कश्ती में सवार थे। उनमें से सिर्फ दो जिंदा बचे, बाकी अफराद के ज़िंदा बचने के इम्कानात अब ना होने के बराबर हैं। उनका कहना है हुकूमत जल्द मुतासरा ख़ानदानों के अफराद की डी एन ए सैंपल्स जमा करने का अमल शुरू कर रही है और ये सैंपल्स यूनान भिजवाए जाएंगे, जहां मुर्दा हालत में मिलने वालों के साथ इनको मैच किया जाएगा। अगर इनके डी एन ए मैच हो गए तो फिर उनकी लाशों को पाकिस्तान लाने के अमल का आगाज़ होगा और इस तमाम अमल में कई दिन लग सकते हैं। इस वक्त तक लगभग बीस से ज़्यादा ख़ानदान बेबसी, ये कश्मीर की बात कर रहा हूँ, मायूसी और एक मुबहम सी उम्मीद के धांगे से बंधे हुए हैं कि क्या हमारा बच्चा बच जाएगा। तो सवाल ये कि क्या कोई बाकी भी बचा है? पाकिस्तान के अंदर से बहुत से लोग ऐसे हैं जो गुज़श्ता छः माह, आठ माह, नौ माह से गए हुए हैं और किसी को ये नहीं मालूम कि उस कश्ती में कौन से लोग सवार थे जो लीबिया में छः माह पहले मौजूद थे, नौ माह पहले मौजूद थे, तीन माह पहले मौजूद थे, एक माह पहले मौजूद थे या जो हालिया लीबिया पहुँचे। किसी को कुछ नहीं मालूम। जिसका राबिता मुनक़ता है वो यही सोचता है कि हमारा जो शख्स था वो शायद इसी कश्ती के ऊपर सवार था और अब उससे मुख्तलिफ जो ज़हनी इख्तरा है वो इस वक्त जन्म ले रही है। तो एक ख़बर जब इसी तनाजुर के अंदर हुकूमत पाकिस्तान ने इकदामात उठाए, सिफारत खाना पाकिस्तान जो लीबिया के अंदर मौजूद है या यूनान के अंदर मौजूद है, उसने जांच पड़ताल करने की कोशिश की तो कुछ हकाइक मंज़र आम पे आए कि लीबिया की जेलों में अट्ठाईस पाकिस्तानी ऐसे हैं जिनके कैद होने का इंकशाफ हुआ है।
तमाम अफराद का ताल्लुक आज़ाद कश्मीर के इलाके कोटली से। तमाम नौजवान नौ माह से लीबिया की जेल में कैद हैं। पाकिस्तानी नौजवान इसी तरीके से डंकी लगा के लीबिया गए, लीबिया से इटली जाते हुए उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। एजेंट्स ने तमाम नौजवानों से फ़ी कस तीस तीस लाख रुपए वसूल किए थे। अब ये नौजवान इंतहाई मुश्किल हालात में हैं और लीबिया में कैद पाकिस्तानियों ने आ, ये रिक्वेस्ट की है कि हमें हर जगह से राबिता करने के बाद जब कोई सुनवाई नहीं हो रही तो हमें सिफारत खाने की जानिब से भी राबिता करने के बावजूद इकदामात के आसार दिखाई नहीं दिए, तो हम अरबाब इख्तियार से अपील करते हैं कि हमें यहाँ से निकलवाया जाए। अब उस पर बहुत से लोग इस सोच विचार में हैं कि शायद हमारा भाई उनमें मौजूद होगा, शायद हमारा बेटा उनमें मौजूद होगा, लेकिन ये तो नौ माह से कैद हैं। ये तो पुराने लोग जो हैं उनकी आस बहाल हो रही है, जो अभी करीब ही की इत्तलात मौसूल कर चुके हैं और घर के बाहर शामियाने लगा चुके हैं। उनकी आस उम्मीद कब तक कायम रहेगी? क्योंकि उम्मीद पे तो दुनिया कायम है। लेकिन ये हुकूमत क्या रियासत या माँ का किरदार अदा कर रही है, इस हुकूमत को ख़ुद इसका अंदाज़ा होगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह के बाद।